कि तो लेंसिस कंटीव करेंगे जब के करेंगे लेंशेस के सारे लेंशेस की सारी थर्मिलोगी के सबसे पर। सब्सक्राइब होता है रडियर सब्सक्राइब में अब और इसे के साथ हमने काटीशन कवेंशन भी पड़ा अभी काटीशन सांग मिंशन होता क्या है राइट साइड में पॉजिटीव लब साइड में नेगेटिव ऊपर पॉजिटीव नीचे नेगे जो आपका कार्टिशन कोर्मिलेट सिस्टम होता है जो convention पुलाते तो यह भी हमने पढ़ा हम लोग ने यह भी पढ़ा ठीक है अभी अभी हम लोग इसके बाद हमने फॉर्मिला भी बढ़ा था तो लेंस फॉर्मिला हमने पढ़ा था 1 by V माइनस 1 by U is equal to 1 by यह वाला लेंस फॉर्मिला पढ़ा था इसी के सांने और एक फॉर्मिला पढ़ा था मागनिफिकेशन अभी मागनिफिकेशन होता क्या है यह होता है हाइट आप इमेज अपन हाइट अबजेक्ट से और यह कितना आ रहा था हाइट अपन हाइट तो लॉटें चला दिसे तो लास्ट्ट रास में हमने इन फॉर्म फॉर्मिला प्रीट न्यूमरीक्ट शे कटे अब हम लोग वही चीज़ा अगा कंटीनियु करें थे वही चीज़ा पील अगले पॉर्शन को कैसे इंटरप्रेट करना है और कैसे फॉर्मिला ठाइट यह सा कॉंवर्जिंग लेंज और फोकल लेंग 10 cm तो यह एक स्टेट्मेंट दिया हुआ यह पहला वाला स्टेट्मेंट यह इसी स्टेट्मेंट में कितने सारे इंफॉरमेशन से यह देख लो इंचेंटि पहले तो जैसे जैशने पढ़ रहा हुआ है से वे सब्सक्राइब लिए पाइए जया पर लिकते भी नवापजेट फाइज संटीमेटर है अब्जेट आपजेट गाइए यह पिर अब्जेट का है तो अब्जेट है अब्जेट है थे अब्जेट इस तादे रह है अब्जेक डिस्टेंस कि इतना दे रखा है 25 cm दे रखा है अच्छा पॉजिटिव लेना नेगेटिव लेना में अभी नहीं बता हूंगा जब में सौल करूगा तो पता हूंगा यहां पे कॉंसे टार लेंज है यह से अनिवन कॉंवर्जिंग दो कान्वेक्स कोंके मिश्लें हों फैंग कोन्वेक्स सब्सक्राइब का इतना मायं में रखो इतना मायम एक जब भी फिक वर्जिंग लेंज बोलें तो they are talking about convex lens or diverging lens diverging lens in that case, they are talking about concave सभी इतना याद रखो अभी इसके बाद में रे डाइगरां बताऊंगा तब बताऊंगा की ऐसा क्यू है Converging का मतलब Convex Q or Diverging का मतलब Concave Q सभी तो इसके में Converging लेंज बूला किया विची नतिंग बडिया टॉकिंवाट Convex लेंज तो जिन जिन बच्चों को इतना क्लियर एक हमजा दो जे चलो Converging लेंज और फोकल लेंज फोकल लेंज दे रहा है 10 सेंटीमेटर तो Converging लेंज भोल रखा है और इसी का फोकल लेंज फोकल लेंज कितना दे रहा है फोकल लेंज इसका 10 सेंटीमेटर अभी फिर से पॉजिव लेना है कि नेगेटिव लेन हमें नहीं पता देखे है क्या बोला है डित आमने अ पोजीशन साइज एंड टाइप उप इमेज तो क्या-क निकालना है पॉदिशन निकालना है, साइ्स निकालना है और टाइप निकालना है तयप का मीनिग देख लेते हैं नेचर वेचर सहीत चलो तो यहोगी आपका क्मेसिन आपका जो भी कोईसे उसको मैंने एक बोले का काइंड आफ रफली मैंने इस यहां पर लिख गया है सबसे पर लिख दिया है और इस कॉनमेज का पोजिशन पूचा है यहां पर लिख दिताओ मैं इमेज इमेज का पॉजिशन पूचा गया, इमेज की साइज पूची गया और इमेज का टाइप पूचा गया, टाइप मिन्स नेचर की बात करें, तो अभी मुझे बताओ चलो, इसके आगे वाट शुड़ा यूस, सबसे पहले डेटा लिखना हमें, सबसे पहले गिवन पॉंटिड सबसे पहले जभी आप कोई भी आंसर स्टार्ट कुरों मैं आपके बोर्ट के परस्पेक्टिव के हिसाब से भी बता रहा हो, यह तो राइट गिवन तो क्या-क्या दे रहा है, सबसे पहले, अबजेट है इस पाइट संटीमीटर, अबजेक है देरा है, उसके बाद, अबजेक्क इस पॉजिटिव लो यह तो पॉजिटिव फॉजिटिव, गलत नेगेटिव, अबजेक्ट डिस्टन्स हमेशा नेगेटिव लेते है क्यों से फिरो अप्जेक्ट को लेंज में लेफट मेरा जाता यह आपने माइंन में लॉक कर दो यह चीज, यह किसी भी कू अभी अब्जेक डिस्टन जो है वो माइनस 25 ले लिया उसके बाद कॉंवर्जिंग लेंज भोल रहा है मतलब यह तोकी बाट कॉंड लेंज अच्छा दें विया फोकल लेंज फोकल दे रखा है कितना दे रहा है 10 cm अच्छा कॉंवेक्स लेंज का फोकल लेंज पॉजटिव होता है कि नेगेटिव होता है एनिवन यह भी मैंने लास्ट लेक्षर में बताया था आपको रेकॉर्डिंग है देख लेना आपका जो अपका जो अपका आपका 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 आपक तो यह भी प्राक्टिस आता है तो जितनी अदा प्राक्टिस करो कि उत्तना बैटर रहो गया और प्लीज एवरीमन जो बच्छे नय है और जो बच्छे पुरान है तुम लोग भी मेरे साथ लिखो ठीक है बस या पर पिच्चर मत देखो मेरे साथ बैठके या पर मेरे साथ तो आपकी यही पर प्राक्टिस हो जाएगी सही बात है ठीक है चलो अभी अब्जेक्ट हाइट दे रहा है इमेज दिसंस दे रहा है फोकल लेंग दे रहा है कैसे स्टार्ट कुरू में कौन बताएगा मुझे हाउ शुड़ा सबसे पहले हम लोग लेंस फॉर्मिला तो आदा मार्क उदर ही कट कर दिया जाएगा और जैसे हमारा प्रॉमिस है कि हम लोग मॉडरेटर को एक भी जगे पर मार्स काटने ही नहीं देंगे ऐसा हम लोग ने मन में निश्य करके रहा है तो सबसे पहले मैं आपर फॉर्मिला लिखूंगा फॉर्मिला क्या है फॉर इसा है वैसा सब्स्ट्रीट करो ऐसा बोले मां इतनी इदर अल्रेडी नेगेटिव है तो मैं नेगेटिव नी डालोंगा कुछ नहीं फॉर्मिला आटमाटिकली सब कुछ एजस्ट कर लेगा जो है वो डालो यहां पर यू माइनस 25 है तो माइनस 25 ही डालना है ठीक है इस इ 25 आजाएगा इस इक्वल तो वन बाइट तो यहां पर आपका वन बाइवी क्या आजाएगा वन बाइवी आजाएगा वन बाइटन माइनस वन बाइट विटीफइव अच्छा टैन और ट्वेंटीफाइव क्या है 50 तो दोनों के डिनॉमिन टाने की कोशिश करेंगे यहां वन बाइवी क्या जाएगा इसे 50 बनाने के चकर में आपे नियुमर देंब फाइव लेना पड़ेगा तो वन बाइटन को मैंने लिखा पाइव फिफ उसी इसे 50 बनाने के चकर मुझे आपे टू लिखना पड़ेगा तो दो बाइविटी तो यह चीज ओर और और किया बन सेंटीमेटर में लिए तो मुझे आंसर भी सेंटीमेटर में ही आएगा चलो इसे तरह काम करते हैं अब क्या हो जाएगा यह त्री वन्दा थ्री देन विए 20 अगें 267 तो 16.67 सेंटीमेटर ऐसे रखो ऐसे रखो रिक दो यहां तक लिए थम्जाब दो मुझे चलो जली से ठीक है आपका मैगनिफिकेशन फॉर्मिला होता है वी भाई सही है ठीक है तो मैगनिफिकेशन तो मिल जाएगा मैगनिफिकेशन का फॉर्मिला है तो यहां पर वी के बदले क्या लिखेंगे हम लोग वी जो हमें अभी अभी निकला है एक काम और 50 by 3 को बैटर होगा कैल्कुलेशन करने में यह 16.67 लिख देंगे तो फोड़ा इशू हो जाएगा तो 50 by 3 सही है अच्छा तो वी के बदले वर 50 कटके यहां पर 2 तो यहां पर आपका जो मागनिफिकेशन अच्छा जाएगा माइनस कुचा क्या पूचा का पूचाएगा इमेज पोडीचन का फाइस कुचा तो आपका जो magnification it is nothing but image का हाइट अपर अब्जेक का हाइट यह जो है यह माइनस तूबाइट के बराबर सही बात है दाट मेंस आपका इमेज का हैट किया हो जाएगा यह जाएगा माइनस तूबाइट प्रीद अब्जेक का है सही है अचा अब्जेक का हाइट देरेका है सेंटीमेटर्स तो यहां पर जागा माइनस तूबाइट थी इनकू फाइट तो तो आपको इमेज का डिस्टंस मिल गया और आपको इमेज की हाइट मिल गई तो जिन जिन बच्चों को यहां तक क्लियर एक थम्जाब तो मुझे चलो जल्दी से मैं पूरा सलुशन आपके सामदी लग रहा हूँ तो आपका इमेज बनता है वर्चू अचा मिरर के केस में उल्टा होता है इतना याद रहो यह मैं लेंसे की बात कर रहा हूँ लेंसे के केस में अगर आपका इमेज डिस्टंस पॉजिटिव में आपे लिख रहा हूँ लेंसे के केस में अगर आपका इमेज डिस्टंस या फिचलो में वी लिख रहा हूँ अगर आपका वी आता है पॉजिटिव अगर आपका वी आता है पॉजिटिव अगर आपका वी आता है पॉजिटिव यह रियल और अगर आपका वी आता है नेगेटिव डाट मिन्स यह इमेज आपका वर्च्वल मिरर के किसमें उल्टा हो जाता है अगर इमेज दिसन्स नेगेटिव बतलब रियन आगर इमेज दिसन्स पॉजिटिव मतलब एतना अपके मैंडे आध मिर उसके बार TOP तो इस case में, since image descent positive आहा है, तो यह image अपने real है. यह image अपने real है. उसके बाद. जो height of image है वो negative आह रहा है. तो जाहिर सी बात है negative आहा है, बिचारा नीचे चला गया है. सब्सक्राइब है? अगर आपका height of image आहा है positive, इसका meaning होता है erect. और अगर आपका हाइट आफा माअवा हाच आ रहा है नेकट इसका मतलब होता है इंवर्ट रिन इन वर्ट इंवर्ट इ सिंसापका इमेज जो है वह नेगिटिवर रहा है अधेले सिपर तो अहिक चीज़ बच्ची है, वह ए्लाज्स लेकी देमीटिस्टे की इमिलाजे की डिमिस्टे अगर आपका मैगनिफिकेशन का मैधिवन का मागनिटिवन का मीनिक, I'm not considering the negative side. अगर नेगिटिव साइन आ तो भी चलता है, just considering is come magnitude. कि अगर आपका magnification जो है अगर यह वन से बढ़ा है ताट मेंस आपका image है enlarged और अगर आपका mod M that means magnification का magnitude अगर वन से छोटा है तो यह diminished और इस केस में आपका जो magnification है आपका जो magnification है दिख रहा है वो minus 2 by 3 2 by 3 1 से छोटा हो थाया 2 by 3 1 से छोटा था अल्सो यहाप है height of image 3.33 are your height of object 5 cm that means image 40 objects and that's the reason it is diminished so is case में आपके nature of image a type of image में आएगा real inverted and diminished real inverted and diminished यह एक्दम अच्छे से माइबर को यह जो मने आपके बनाया है यह एक्दम अच्छे से माइबर को एक्जाम में और question में कहीं पे भी इतने अच्छे से नहीं दिया जाएगा बट लिए अपके माइबर को एनिवेन इवर वी सौट तो जिंजिन बच्छों को यह पूरा का पूरा नुमरीकल के लिए एक थम्दा तो मुझे चलो जल्दी से जो ना वित अवर बट आवबर डिवर वावर एफ लिन्स बैसिकलीः पर वट का अक्छेस का physical interpretation होता है यह यो प्रेडलिको किपनवा ज्यादा बेन कर सक지는 बेंड को इसके सिर्ट फोर्व देलीटी Ability of a lens the ability of a lens to bend a light a light ray a light ray this lens में पावर ज्यादा जिस लेंस में पावर ज्यादा वो ज्यादा लाइट को बेंट कर सकते हैं और जिस लेंस में पावर कम वो लाइट को कम बेंट कर पाएगा सही बात ठीक है अभी मैं आपको यह चीज़ें समझने के लिए जांए आयल टीक्ट वो एग्जांपल में आपर दो कॉनवेक्स लैंस ले रहा हो एकसा बांगे अच्छा पहले वाले के पहले वाले के केस में पहले वाले के सिरी और इसने Light City इसने लाइट है Kings Canada और हमने पता अजिर प्री princia parallel जो भी लाइट की ओ फोकुस पर जी अचनिक इसका को फोकॉस होगी और यह डिस्टेश है किम इसकाफ फोकल लेंग को सेकेट से केंड किऑसमें किया हरा है सेके छो हुआ पहला दूसरा केस आउट किसिरे केस में जादा है Gu एनिवन इसजीजन कैसे कशिरे की एं जाहिर साहिर बात एंप जिजसे कि पटो यहां पॉह और रहे है क fick आउत पनेिटी कॉ फ श केस मुऌन केस में लाइट बेंडय है यह से बंदन एक है Bending in first case is greater than bending in second case. तो इसका मतलब क्या समझ में आ रहा है हमें? इसका मतलब कहना ऐसे कि अगर focal length जाधा मतलब bending कम और focal length कम मतलब bending जाधा that means आपका जो light bend करने का ability है वो focal length के inverse दी proportional नहीं है किसी भी lens का अगर focal length जाधा है that means वो light को कम bend कर सकते है और किसी भी lens का अगर focal length कम है मतलब लाइट को जाधा bend कर सकते है तो आपका जो भी पावर है ना पावर का फॉर्मिला किसी भी lens के पावर का फॉर्मिला है यह वन बाइफ है तो वन बाइफ का physical interpretation समझ आपको क्यों विकास हमें यह चीज़ पता चलिए अगर focal length ज्यादा तो पावर कम अगर focal length कम तो पावर ज्यादा एंड जादा यहां पे पावर का फॉर्मिला आजाता है वन बाइफ अच्छा यह आपके electricity का पावर नहीं है यह अलग पावर सब्सक्राइब और इसका unit होता है डायप कर तो इसे capital D से रेप्रेजेंट कर तो चलो यूरेट वाद में लिख दूंगा मैं फिलाल के इतने याद रखो कि आपका जो भी focal पावर है उसका फॉर्मिला होता है वन बाइफ तो जिन जिन बच्चों को यहां तक के लिए पावर है तो यह इतना पावर है तो यही फॉर्मिला वाला पावर है अचा इसका unit होता है डायप कर तो उसे capital D से रेप्रेजेंट से रेप्रेजेंट से रही बात है अच्छा अभी देरा टू टू टाइप सफ लेंस करेक्शन देरा टू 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 टाइप साफ आइड एक हैकर अबियोप्या एक हो अथा hypermetropia-myopia को nearsightedness भी बोलते हैं इस इन आन्यों Creator से नियरसाइधएदनेट निंऌ घुलात यहाँ सर मेरा यही है अचा तो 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 यहाँ नमडर नवरा नेग्टिव होगा हाँ आए अचा बेसीकली अगर मैरा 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 तो यहाँ मैरा मैंस 2.5 है इसे तो फारवज हसाईण जमिलाते मीनिक जिसे हैतुबिए उसे दूर का दिखाई देता है लेकिन पास 13 आधा जा कि यूजरी जो तो ऐसे लोग जिनको पहले से चश्मे नहीं है बट गुड़ापे में उनको युजिन है अपने देखा होगा कि जब वो कुछ पढ़ने वढ़ने जाते हैं आपके परेंट्स या आपके ग्रैंट परेंट्स जब भी आपको पढ़ने जाते हैं तो वो अपना चश्मा लगा लेते हैं विकाज उनको हाइपर मेट्रोपिया होता है उनको दूर का तो बहुत अच्छी से दिखाए देता है और उनको पास नहीं दिखाए इसकेस में जो पावर होता है वो होता है तो आपका चश्मे का नंबर पॉजिव है कि नेगेटिव है यही देख कि हम लोग पता दो मेघू लेहीर से अच्छुली कॉन केवलेंस छिठी अवारो लेन्ट से ऐंको हार रसाइट होता है इससमें पॉसित इसकेस थाना अलए जैनन कोई तो जीन बर्चों को आइए अटेटी है जो छोटा सा पार्ट खेर दिखायों दॉक्टर है प्रिस्ट्राइब लेंस ऑफ पावर प्लस 1.5 डाया तो में डॉक्टर के पास गया मैंने बॉला डॉक्टर मुझे दिखाई नहीं दे रहा है दॉक्टर मुला ठीक है एक काम कर यहां पे तेरा आई टेरा आई चेक करता हूं डॉक्टर ने मेरा इस चेक है और यह पूचा गया है और क्या पूचा गया है वाट मस्ट बीट इफेक्ट आउ विजिन डिफेक्ट का नाम क्या है यह सिंपल सा क्वेशन है जल्दी से बता दो मुझे यह जल्दी बताओ चलो सबसे पहले शिंपल सा फॉर्मिला आपका जो पावर है वह फोकल लेंट होता ह हे वह फावर जाहा हूं हो एद्यकर तफोर कलन एत पावरर फोकल लेंट नेखले वह अपका सोक्तव नेखान ऑन वह फोकल लेंठेल सफ वोट बन जाएकँड़ा वनाइगा बैफावर सब्सकहिं अब हीाच्छे से क але उनसी करोंगा को थिवाई ठीजिवा लेंस सकता हो अ तू बाइट लिखने के लिए अभी इस चीज को और आगे फुर्दर क्याल्कुलेट कर सकते हैं यह आपका शुन्य दसमलोग 670.67 के आसपास आज जाएगा अच्छा एक बात अभी आपे यूनिट्स क्या ले इसे में सेंटीमीटर लू की मीटर लू इसे मेटर लू इसे तो अगर मैं सब कुछ सब्सक्राइड लिए तो आपको आंसर भी सायुनिट में आएगा और लेंट का मीटर होता है संतीमीटर नीए होता है बहुत बच्चे गलती कर लिए आप सेंटीमीटर लिख लिख ड़क अंगर आप यूनिट गलत लिख रहो तो तो देरी ला चांस देख आदा मार्स जाएगा ही जाएगा, वह मुझा पूरा मार्स काट सकता, बॉरेटर बोलेगा, आंसर तो बहुत ही अगे है, तो प्लीज यूरेट अच्छे से लिखना, आपका अंसर यहाँ पे मीटर में आगे, तो जिंजिन बच्चों को यहाँ तक लिए आगे बताओ, पहला कोशन तो बहुत बहुत वनभाइक करना था, पी जिओल दुभाइक अपलाइगा तो इसे अच्छे से मार्क कर लिख दो, यह जो यहाँ दिया है, इस तिंग सही है इसे अच्छे से नोट डाउन कर लो आपकी बहुत सारी आंसर यही देदेगा तो इसकेस में सिंस आपका जो पावर है वो पॉजिटीव है तो यह स्विया यूजिग अ कॉन्वेक्स लेंस तो यहां पर आपका जो आंसर में आ जाएगा कॉन्वेक्ष लेंस तो इस थर्ड पार कोन बताएगा मुझे अधिफेक्ट का नाम क्या है इसे क्या बोलते है इसे फार साइटें इसे वह भी लिग दो पार साइटें लिग दो जैसे मिने बताएग्दाम को बताने हम लोगो कितना आता है हर पॉइंट में इसे तो इतना आता है तो भाई कुछ भी कर तुमेरे माक्स नहीं काट सकता सही है तो जिन दिन बच्चो को यह क्लिरे थमजब दो चलो जल्दी से क्या बोला है आपर थ यह कैप टूचिंग इन रो, वाटप दो टूटल पावर अफ दो लेंग चंगेंशन सुख देए लंसिए लेंस और देने वैंग्वेड देन लेंट्री इसका पावर दे रखा है तो टायप्त इसका पावर देखा है 2.5 डायप तर और इसका पावर दे रखा है 1.7 डायप आपका लेंस थीए इसका पावर 2 इसका पावर 2.5 अरुपार और वन पॉर्ट तो बोला का एक अभी यह लेंस कॉंपिटेशन का नेट पावर के तो यह चीजा आधर को जबी भी हम लोग लेंसे को कॉंटाक में रखते तो आपका पावर एड़ पूजा तो यहां पेक स्टेटमें लिग दो लेंसे सिंकॉंटक लेंसे केप इन मतलब इनका जो अरिस्पेक्टिव पावर मैं अद करने है तो इसके समय नेट पावर किया होगा को बताया मुझे यह नेट पावर पूचा इसके समय जल्दी तो दो दो सकना अंसर एए अन्यमन स्टपावर ममजश सिंप्ली अर्री के पावर को अड़ी का आई करने है तो दूसरे वाले का पावर है 2.5 और तीसरे वाले का पावर है 1.7 अट्सट्थश ए पावर आपका ऑन्सट्थट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् तो जिद इन बचाओ एक लेरे थम्जा तो चलो जल्दी से ठीक है तो जाब बोलके रखाया पे एंपजेक्ट केप 60 cm फ्रॉम लेट्स गिवस्ट विर्टल इमेच 20 cm इन फ्रॉंट ऑप देलिट्स स्यम्ट अब्चेप 60 cm फ्रॉम एलब यावब ऑब्चेच दिसक्थ देखाया अब्चेच दिस्टंस क्या देर अब्चेच दिस्टंस 60 cm से चलो एंब्चेच चब 60 cm फ्रॉम लेंच इवसब वन फिर्टियल मेंज भाव 20 cm in front of the lens with an image का distance दे रखाय है, image distance, यह दे रखाय है 20 cm लेकि इसी के साथ क्या बोला है कि यह जो image यह आपकी वर्चुल है, यह आपकी image वर्चुल है, सही है, ठीक है, तोर question क्या पुचे, what is the focal length of the lens, focal length पूचा है lens का और is it converging or diverging, बतब lens का type, lens type, यह पूचा है, तो जिंजिन बचो को question clear, एक thumbs up दो मुझे चलो जल्दी से, धान देना सम पच्चे, अच्छे से ध्यान देना कि इसे कैसे करेंगे, सबसे पहले आप हमें solution जैसे मैंने बता है, whenever we write solution, we start with the data, जो given condition है, जो given है वो लिखेंगे, सबसे पहले object distance दे रखा है, object का distance दे रखा है 60 cm, तो object distance को small user represent करते है, यह 60 cm, अभी plus low की minus low, जल्दी बताओ, minus, minus, सही है, good, minus, minus लेना है, good, मैंने बताया था, आपको object distance हमेशा negative लेना है, लोक कर दो, mirror के case में भी, lens के case में भी, object distance is always negative, तो yes minus, अच्छा, यहां पर image distance दे रखा है, image distance दे रखा है, plus, कौन बोलेगा और plus लोकी minus लो, yes anyone, sir क्योंकि राइट साइड मार उपर भी एना, किसने बोला उपर है, बोला है बोला है, सही है यहां पर एक बंदे का अंसर आया है minus, ओंका आया है minus, actually, actually, यहां पर मैंने आपको अल्रड़ी बता दिया है, मैंने आपको बता है था कि यह जो box में आप जो लिखा है कि यह बहुत important है, तो यहां पर आपका image दे रहा है virtual, आपका image जो वर्चुल दे रहा है, तो image distance केना ऐसा negative होना चाहिए, ग cuer आपकी एमेरे टेमाल आपको लीक आयाइँ आपका इमेजेस्नानी इमेजेशन से बता है इमेजेशन त अ kosten चलोनी त फैफैक किमेज अंओनु यहां फो यह यहां पे हमुड नेकिटिव थे यह यॉट ह यॉट हम लेंकि की यह ब् Lydia ओम अमिद्टय場近 aging हमें यूमिया में वी मिल गया स्टार्ट करेंके हमें lans का नीकालना और लेंड्स का टैिप भी पता चाना नहीं सबसे पहले सुल eyelid OUR से निस्सटार्ट करेंगे पॉर्मिला से नियू से माक्त होते है रिमेंबर थै Truong 1 by V minus 1 by U is equal to 1 by F, तो करना क्या, इसमेदी जो दिया है वो सब्स्टीटूट करना है, जैसा दिया है वैसा बॉस्टीट करना है, पॉसितिव दिया है तो पॉसितिव दिया है तो नेगिटिव, तो इस केस में V के बदले, minus 1 by 20, sorry, V के बदले minus 20 आएगा, माइनस उच्विटवेगा है। मीनस राओं। माइनस यू के बदले निकता है। इस इक्वल टू 1 यहां पर 1 ऐस एक्वल टू यह माइनस यू लगा तो यहां पर 1 बाइश क्वाउय तो यहां पर 1 आज या जाएगा। अच्छा दोनों का LCM 60 है, दोनों का LCM actually 60 है, तो मैं डिनोमेटर को 60 बनाने की कोशिच करूँगा, 1 by 60 minus 20 into 3060 होता है, तो यहां पर आ जाएगा 3 by 60, तो यह चीज़ बन जाएगा 1 by F क्या बन जाएगा, आपका यह बन जाएगा 1 minus 3 by 60, तो यह आपका बन जाएगा minus 2 by 60, which is nothing but minus 1 by 30, तो आपका जो focal length है, वो minus 30 आ रहा है, यूनिट के आएगा सब कुछ सेंटीमीटर में है, तो आपका आंसर भी सेंटीमीटर में आएगा, जिन जिन बच्व को यहां तक रिरे थम्दा तो मुझे चलो जन्दी से का फोकल नेगटिव कैसे आया, वट इस लेंस टाइप, फोकल लेंट तो आगया, अभी और एक क्वेशन है कि लेंस टाइप बताना आपको, कि डाइवर्जिंग, ओके देखो फोकल लेंथ आपका नेगेटिव आरा आपका फोकल लेंथ जो है नेगेटिव आर मैंने आपर अल्रीड आपको टेबल दे रहा है कि जबी भी आपका फोकल अच्छा इसमें लिखाया में एड़ इसमें और एक पॉंट डाल दो इसमें औ से और अगर आपका फोकल लेंथ नेगेटिव आ रहा है याट मीज एक ओंकेव लेंस है इसे हम लोग डाइवर्जिंग भी गुलाते है तो आपका यह जो टेबल बना यह मास्टर टेबल जो बना के रखा था इस मास्टर टेबल में और एक चीज़ जा जाल दू कि आपका फोकल इस केस में नेगेटिव आ रहा है आपका जो फोकल इंसे में नेगेटिव आ रहा है यहस तो यह बन जाएगा आपका ओंकेव लेंस विटी नदिग बट डाइवर्जिंग अचा आंसर में डाइवर्जिंग लिखना है विकॉस्टेशन में पूछा गया है कि कौन वर्जिंग एगया डाइवर्जिंग तो जिन दिन बच्चों को ये ख्लेर एक जल्दी से छोटा सा थम्जा तो मुझे चलो ओके